दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि जो कुछ भी मैं अपने इस फ़ोन के अंदर कर रहा हूँ वो सब कुछ साफ-साफ मेरे उस फ़ोन के अंदर दिख रहा है। अगर मैं यहाँ पे WhatsApp को ओपन किया तो देख सकते हैं कि वहाँ पे भी WhatsApp ओपन हो गया। यहाँ पे मैंने वापस से WhatsApp ओपन किया, वापस से इस फ़ोन के अंदर ओपन हो गया। दोस्तों इस तरीके से जो कुछ भी आप अपने फ़ोन के अंदर कर रहे हो, शायद हो सकता है कि कोई आपका फ़ोन अपने कंट्रोल में ले लिया हो और जो कुछ भी आप अपने फ़ोन के अंदर कर रहे हो वो कोई और आपका ये लाइव टेलीकास्ट कहीं बैठकर चुपचाप देख रहा हो और आपको पता तक भी नहीं है। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में ये भी नहीं पता चलेगा कि आपका जो फ़ोन है वो कहीं पे मिरर हो रहा है। अगर आप अपना डेटा को बचाना चाहते हो, अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट करना चाहते हो, अपने आप को सिक्योर रखना चाहते हो, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दिए होंगे, क्योंकि आपका एक लाइक हमें और भी ऐसी वीडियोज बनाने के लिए मोटिवेट करता रहता है। तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। सो नमस्कार दोस्तों, मैं राजाराम प्रसाद और आप देख रहे हैं Sikhe All in Hindi. दोस्तों आप सभी ने अभी जैसा कि देखा कि जो कुछ भी मैं अपने इस फ़ोन के अंदर कर रहा था वो सब कुछ डिट्टो आपका इस फ़ोन के अंदर दिख रहा था। अगर आप इस चीज़ से बचना चाहते हो, आप चेक करना चाहते हो कि कहीं आपका भी फ़ोन कहीं और तो नहीं देखा जा रहा है, सबसे पहले आप सभी को अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर चले आना है। आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे एकदम बॉटम में आ जाना है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम करके, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एडवांस ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको कहीं से भी डेवलपर ऑप्शन को फाइंड कर लेना है। अब इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप सभी को ये एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रनिंग सर्विसेज। देख सकते हैं गाइज, एकदम ध्यान से देख लीजिएगा, ये एक ऑप्शन आपको दिखेगा रनिंग सर्विसेज, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों कि कहीं कोई ऐसी एप्लीकेशन तो नहीं है जो आप उस एप्लीकेशन को नहीं जानते, नहीं पहचानते। कोई ऐसा ऐप तो आपके फ़ोन के अंदर बैकग्राउंड में रन तो नहीं कर रहा है। तो आप यहाँ पे बड़े ही ध्यान से ये चीज़ देख लीजिएगा कि कहीं कोई ऐसी अननोन एप्लीकेशन तो नहीं है जो आपके फ़ोन के अंदर बैठा हुआ है और आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो कहीं और सेंड कर रहा है। तो ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिएगा। दूसरा जो ऑप्शन आपको चेक करना है वो है आपका WhatsApp. जी हाँ दोस्तों, यही था इस वीडियो का टाइटल भी कि कहीं आप सभी का WhatsApp कहीं और पे तो देखा नहीं जा रहा है, कैसे पता करें। तो उसके लिए आप अपना WhatsApp ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सभी अपने WhatsApp के इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे आप WhatsApp वेब के ऊपर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप ये चीज़ देख लीजिएगा कि कहीं आपका भी इस तरीके से क्रोम ब्राउज़र में एक्टिव तो नहीं दिखा रहा है। अभी देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एक्टिव बता रहा है। जैसा कि अभी आप नीचे वाले फ़ोन में देख सकते हैं कि WhatsApp एक्टिव है। जैसे ही यहाँ मैं इस फ़ोन के अंदर इस क्रोम ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे लॉगआउट का ऑप्शन दे दिया। तो अगर आप सभी के भी WhatsApp के अंदर ऐसा ऑप्शन दे रहा है तो फट से आप लॉगआउट कर लीजिए, नहीं तो आपकी सारी पोल किसी और के हाथों में चला जाएगा। अगर आप इन दोनों सेटिंग्स को चेक कर लिए होंगे तो अब आप पूरा एकदम श्योर हो जाइए हंड्रेड परसेंट कि आपका जो भी फ़ोन है वो पूरा का पूरा एकदम सिक्योर हो चुका है। अभी भी आपको शंका लग रहा है तो आप अपने सेटिंग के अंदर चले जाइएगा, यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा डिवाइस एडमिन ऐप। अब यहाँ पे आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप डिवाइस एडमिन ऐप के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप देख लीजिए कि इस ऐप के अलावे कोई और एप्लीकेशन तो यहाँ पे एक्टिव नहीं है, कोई और एप्लीकेशन तो आपके डिवाइस एडमिन ऐप के रूप में नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है तो फट से आप उसे बंद कर दीजिए और सिर्फ एक एप्लीकेशन इसे ही ऑन रहने दीजिएगा। ऐसी वीडियो मैंने आपको परसों ही बनाकर आप सभी को दिखाया था। अगर आपने अभी ये वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से आप यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को वॉच कर लीजिए। इस वीडियो के अंदर चार से पाँच सेटिंग मैंने आपको बताया है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको लगा होगा कि हाँ ये हमारे लिए बहुत काम की वीडियो है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।